Hello everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. मैं फिर से आ गया हूँ आपके बीच में आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बताने के लिए। जैसा कि आपको पता है कि GATE के रिजल्ट्स आ चुके हैं और उसके बाद से नोटिफिकेशंस कंटिन्यूअसली आ रहे हैं अलग अलग आईआईटीज़ की तरफ से, वहाँ पे M.Tech या Dual Degree प्रोग्राम्स के में एडमिशन के लिए। तो आज मैं उसी सीरीज़ में आगे बात करने वाला हूँ। इससे पहले मैं ऑलरेडी COAP के ऊपर एक वीडियो बना चुका हूँ, आईआईटी रुड़की के ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, इसके अलावा आईआईटी दिल्ली के बारे में बता चुका हूँ। तो इस तरीके से मैं रेगुलरली जैसे जैसे नए नए आईआईटीज़ की नोटिफिकेशन आ रही है उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। आज इसी सिलसिले में मैं IIT Bombay के बारे में बात करूँगा जिसकी नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ चुकी है और वहाँ पर कौन कौन से प्रोग्राम्स में आप अप्लाई कर सकते हैं, क्या डेडलाइंस वगैरह हैं, इन सब के बारे में आज मैं बात करने वाला हूँ। तो बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारा ये एफर्ट जो हम नई सीरीज़ लेकर के आए हैं जिसमें हम कंटिन्यूसली आपको नोटिफिकेशंस के बारे में अवेयर करवा रहे हैं, अगर आपको लगता है कि ये हमारे एफर्ट्स जो हैं वो आपको फ़ायदा कर रहे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इससे हमें कंटिन्यूस मोटिवेशन मिलता है ताकि आपके लिए और बेहतर कंटेंट लेकर के आ सकें। बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये वेबसाइट देख लीजिए। इस वेबसाइट की डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी दे दूंगा ताकि आप डायरेक्टली क्लिक करके यहाँ पे आ सकें। अपार्ट फ्रॉम that यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन ब्रोचर डाउनलोड होगा जिसको मैं Telegram Group के ऊपर शेयर कर दूंगा। Telegram Group का भी लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है, तो आपसे रिक्वेस्ट है Telegram Group को ज़रूर ज्वाइन करें क्योंकि वहाँ पे इससे रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन और बाकी आईआईटीज़, बाकी एनआईटीज़ और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में भी मैं रेगुलरली अपडेट करता रहता हूँ। तो जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हुए आइए admissions for the academic year 2024-25। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं M.Tech, M.Tech plus Ph.D dual degree यहाँ पे इसके पीजी प्रोग्राम्स में लिस्टेड है। अब चाहे आप M.Tech करना चाहते हो, चाहे M.Tech plus Ph.D dual degree करना चाहते हो, आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आप एक नए पेज के ऊपर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। ये वो पेज है और सबसे पहले आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन ब्रोचर ये दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक करना चाहिए। और उसके बाद जब आप पूरी तरीके से इंफॉर्मेशन ब्रोचर को पढ़ लें तो आप ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल के ऊपर जा सकते हैं। ये इनका ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप एक नए पेज के ऊपर रिडायरेक्ट हो जाएंगे, जहाँ पे जा करके आप जिस भी एरिया में अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे मैं M.Tech, M Des, sorry, M.Tech या M.Tech plus Ph.D programs के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ तो यहाँ पे क्लिक कर दूंगा तो मैं आ, मतलब फॉर्म वगैरह का काम फिल कर सकता हूँ। वापस आता हूँ। इसके अलावा अगर मैं शेड्यूल की बात करूँ तो यहाँ पे आप शेड्यूल देख सकते हैं। अब शेड्यूल जो है आप इसको चेकआउट कर लीजिए कि एडवर्टाइजमेंट जो है वो 15 मार्च 2024 को IIT Bombay की वेबसाइट पे आ चुका है। अगर मैं बात कर रहा हूँ कि beginning application form, application process की शुरुआत कब से होगी, मार्च 20 से हो चुकी है। लास्ट डेट जो फॉर्म फिल करने की है वो अप्रैल फिफ्थ 2024 है। और last date for submission of completed application form extended forms with late fine, मतलब अगर आप विदाउट फाइन करना चाहते हैं तो अप्रैल फिफ्थ है और विद फाइन अगर है तो अप्रैल टेंथ हो जाएगा यहाँ पे पाँच बजे शाम को। ठीक है, तो ये सारी की सारी डिटेल्स हो गई। इसके अलावा अगर हम बात करें कि List of candidates for written test या इंटरव्यू शेड्यूल के लिए जो आएगा वो अप्रैल 19 तक फाइनल हो जाएगा। इसके बाद डायरेक्ट एडमिशन ऑफर्स जो हैं अलग अलग ब्रांचेज में वो सी ओ ए पी के लिंक के ऊपर आप क्लिक करके देख सकते हैं। याद कर, याद एक बार और समझ लीजिए कि IIT Bombay जो है वो सी ओ ए पी के थ्रू ही एडमिशन्स लेगा। अब देखिए ये तो डायरेक्ट एडमिशन ऑफर्स हो गए, ठीक है, लेकिन अगर हम जैसे कि बायोमेडिकल इंजीनियरिंग वगैरह की बात करें जहाँ पे आप इंटरेस्टेड होंगे वहाँ पे रिटन टेस्ट और इंटरव्यू वगैरह ज़रूर होगा, उसके बाद ही आपको एडमिशन ऑफर होगा, तो ये बात ज़रूर याद रखिएगा। तो अभी इससे और डिटेल में इस, इसके बारे में और डिटेल में अभी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। यहाँ पे और भी आ, मतलब जो काउंसलिंग से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं उसके बारे में भी दिया हुआ है कि फर्स्ट ऑफर कब होगा, second offer, third offer, fourth offer. अगर रिक्वायरमेंट होती है, अगर इसकी सीट भर जाती है तो फिर आगे फर्दर कोई ऑफर नहीं प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक। तो बाकी इंस्ट्रक्शंस वगैरह जुलाई ट्वेंटी नाइन्थ को शुरू हो जाएंगे इनके, ये और बाकी डिटेल्स दी हुई हैं, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। मैं वापस आता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि अगर आप इनका इन्फॉर्मेशन ब्रोचर पर क्लिक करेंगे तो आप इनका पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे। मैंने ऑलरेडी पीडीएफ डाउनलोड कर रखा है, तो ये पीडीएफ है इनका। इसको ये वीडियो थोड़ा सा लंबा ज़रूर हो सकता है, लेकिन इसको लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। फॉर्म भरने से पहले आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। क्यों? क्योंकि अपार्ट फ्रॉम जो बायोमेडिकल इंजीनियरिंग वगैरह की जो फील्ड है उसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी फील्ड्स हैं जहाँ पे आप एलिजिबल हैं, तो आप चाहें तो उनको भी ट्राई कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हों तो। तो इस वीडियो में मैं सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ कि कौन-कौन से और एरियाज़ में भी आप इंटरेस्टेड हैं, आप इंटरेस्टेड हो सकते हैं। तो ये जो है ये कंटेंट लिस्ट दी हुई है शुरुआत में, इसको आप एक बार चाहे तो देख सकते हैं। वैसे मैं इसको स्क्रॉल करते हुए आगे बढ़ता हूँ और सीधे अपनी मतलब की चीज़ की तरफ बढ़ता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे अगर मैं आऊँ तो important guidelines for M Tech admissions. तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि अलग-अलग आई आई टीज़ में फ़ीस अलग-अलग पड़ रही है। तो अगर मैं यहाँ पर भी बात करूँ तो यहाँ पर भी ऑनलाइन एप्लीकेशन की फ़ीस डिसाइडेड है। वुमेन कैंडिडेट्स के लिए वन फिफ्टी रुपीज़ है और अगर आप फ़ाइन के साथ अप्लाई करते हो तो सिक्स फिफ्टी है। S C S T candidates के लिए भी वन फिफ्टी है, फ़ाइन के साथ सिक्स फिफ्टी है। सभी बाकी कैंडिडेट्स के लिए तीन सौ है और फ़ाइन के साथ आठ सौ रुपये देने पड़ेंगे। एप्लीकेशंस अगर आपने फ़ीस सबमिट नहीं की है तो आपकी एप्लीकेशन को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। याद रखिएगा पहले सी ओ ए पी में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और उसके बाद ही आपको यहाँ पे किसी भी फॉर्म को, IIT Bombay के फॉर्म को भरना है, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिया। अब देखिए कि requirement for requirement of first class sixty percent for PG admissions at IIT Bombay. अब यहाँ पे एक बात आपको समझ में आ जानी चाहिए कि आपके जो 60 परसेंट मार्क्स पीजी एडमिशन में अगर आप लेना चाहते हैं तो कम से कम 60 परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए। जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी वो यहाँ पे मेंशन्ड है, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। अलग-अलग आपके सर्टिफिकेट्स अगर आप किसी कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, फोटोग्राफ, आपका सिग्नेचर, आपकी मार्कशीट्स वगैरह, ये सारी की सारी चीज़ों की ज़रूरत यहाँ पे पड़ने वाली है।
तो ये तो बहुत जनरल चीज़ें हैं। इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ कि कोई स्टूडेंट अगर आ, मतलब अभी अपीयरिंग में है, उसकी रिजल्ट वगैरह नहीं आई है, तो वो इकतीस अगस्त 2024 तक अपनी सारी ट्रांसक्रिप्ट सबमिट कर सकता है, तो वो अप्लाई यहाँ पे कर सकता है। ये भी इंपॉर्टेंट बात है। इसके अलावा ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पे मल्टीपल कैटेगरीज़ के अंडर में एडमिशन्स हो रहे हैं। क्या मतलब हुआ? अब यहाँ पे देखिए मल्टीपल कैटेगरीज बनाई हुई है, T A, T A P, R A और आर ए पी कैटेगरी बनाई गई है। इनके, इसके अंडर में एडमिशन्स लिए जाएंगे। अभी ये कैटेगरीज क्या हैं, इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, उसके बारे में भी मैं अभी थोड़ी देर में आपको बताऊंगा। अपार्ट फ्रॉम दैट यहाँ पे रिटन टेस्ट और इंटरव्यू ज़रूर होता है। IIT Bombay अपना रिटन टेस्ट भी करवा सकता है, इंटरव्यू भी करा सकता है और दोनों भी करवा सकता है, तो उसके लिए ज़रूर तैयार रहिएगा। अब अगर हम बात करते हैं कि कौन-कौन से डिपार्टमेंट्स में M.Tech या M.Tech plus Ph.D. dual degree है, हमारे मतलब के कौन-कौन से हैं, तो अगर हम यहाँ पे देखें तो M.Tech या M.Tech plus Ph.D. dual degree में तो एरोस्पेस इंजीनियरिंग, बायोमेडिकल इंजीनियरिंग, ये सारे के सारे डिपार्टमेंट्स यहाँ पे दिए हुए हैं। मुझे ऐसा लगता है कि बायोमेडिकल इंजीनियरिंग जो है वो आपके लिए सबसे सूटेबल डिपार्टमेंट है, सबसे सूटेबल। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इसके अलावा आप अप्लाई नहीं कर सकते, भी मैं उसके बारे में भी बताऊँगा कि कहाँ कहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन बायोमेडिकल इंजीनियरिंग जो है वो सबसे सूटेबल डिपार्टमेंट है। डिटेल्स के लिए अभी आगे बढ़ते रहिए, वहाँ पे और भी डिपार्टमेंट में जहाँ जहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं, जैसे इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग वगैरह में आप अप्लाई कर सकते हैं, उसके बारे में मैं आगे भी बताने वाला हूँ। देखिए ये इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग यहाँ पे, इन्वायरमेंटल साइंस एंड इंजीनियरिंग यहाँ पे दिया हुआ है, इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसके बारे में अभी आगे बात करते हैं। इसके अलावा और भी जो प्रोग्राम्स हैं, अगर आप और किसी प्रोग्राम में भी इंटरेस्टेड हैं तो आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। एमएससी प्रोग्राम्स के बारे में दिया हुआ है, M S C P H D dual degree programs के बारे में दिया हुआ है, M S by research program के बारे में दिया हुआ है। तो एम एस बाय रिसर्च में भी आप अप्लाई कर सकते हैं, इसके बारे में भी अभी मैं थोड़ी देर में आपको बताऊंगा। ये हालांकि ये जो वीडियो है ये पीएचडी से रिलेटेड नहीं है, पीएचडी के एडमिशन्स के लिए अलग वीडियो मैं बना दूंगा, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पीएचडी कौन-कौन से डोमेन्स में होती है, तो आप चेकआउट कर सकते हैं। बायो साइंस एंड बायो इंजीनियरिंग यहाँ पे डिपार्टमेंट ही है, उसमें पीएचडी हो सकती है। इसके अलावा नैनो टेक्नोलॉजी एंड साइंस वगैरह का भी डिपार्टमेंट है। इसके अलावा जो आपका इन्वायरमेंटल साइंसेज वगैरह का जो डिपार्टमेंट है वहाँ पर भी पीएचडी हो सकती है। तो मल्टीपल डोमेन्स में पीएचडी हो सकती है, लेकिन अभी मैं आज पीएचडी के बारे में बात नहीं करना चाहता। पीएचडी के एडमिशन्स भी ओपन हैं, तो आप में से जो भी स्टूडेंट्स पीएचडी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे रिसर्च फैसिलिटीज़ वगैरह के बारे में दिया हुआ है। जाहिर सी बात है IIT Bombay कमाल का इंस्टीट्यूट है, तो यहाँ पे रिसर्च फैसिलिटीज़ तो लाजवाब होंगी ही होंगी। लेकिन आ, मैं वापस आता हूँ और यहाँ पे देखते हैं कि एलिजिबिलिटी फॉर M.Tech या M.Tech plus PhD dual degree program, तो क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। अगर आपके पास बीई है, बीटेक है, बीएस इंजीनियरिंग है, या बैचलर ऑफ आर्किटेक्चर है, बैचलर ऑफ प्लानिंग है, या एमएससी की डिग्री है। इसके अलावा भी बहुत सारी डिग्रीज़ हैं, लेकिन हमको लगता है कि बायोटेक्नोलॉजी या लाइफ साइंस के कैंडिडेट्स के लिए इतना समझना काफ़ी होगा कि एमएससी भी अलाउड है, बीई बीटेक भी अलाउड है और बीएससी इंजीनियरिंग भी अलाउड है। इसके अलावा और बहुत सारी डोमेन्स को अलाउ किया गया है, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं अगर आप चाहें तो।
नीचे आते हैं और देखते हैं कि और क्या-क्या यहाँ पे चीज़ें, चीज़ों की ज़रूरत है। सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए ही चाहिए, आपके पास फर्स्ट क्लास डिग्री होनी चाहिए यूनिवर्सिटी से। आपके पास अगर सी जी पी ए की बात करूँ तो सिक्स पॉइंट ज़ीरो या स्केल पे ज़ीरो टू टेन की स्केल पे सिक्स पॉइंट ज़ीरो होना चाहिए। अगर S C S T P W D candidates की बात करूँ तो यहाँ पे कुछ रिलैक्सेशन है, आप इस रिलैक्सेशन को चेकआउट कर सकते हैं। अब फ़ीस एंड डिपॉजिट्स की बात करें तो यहाँ पे एक लिंक दिया हुआ है, आप इसको फ़ीस अगर आप चाहते हैं पता करना कि IIT Bombay में कितनी फ़ीस है तो आप इस पर क्लिक करके फ़ीस वगैरह देख सकते हैं। अभी जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे मल्टीपल कैटेगरीज के अंडर में एप्लीकेशन होता, एप्लीकेशन इनवाइटेड रहता है, तो कौन-कौन सी कैटेगरीज हैं तो आप देख सकते हैं। टीचिंग असिस्टेंटशिप यानी कि टीए बोलते हैं इसको, इसके अलावा teaching assistantship through project TAP बोलते हैं इसको, फेलोशिप अवार्डी एफए बोलते हैं इसको, ये ड्यूरेशन इसका दो ईयर्स, टू ईयर्स है। इसके अलावा रिसर्च असिस्टेंटशिप की अगर हम बात करें तो उसको आर ए बोलते हैं, या रिसर्च असिस्टेंटशिप थ्रू प्रोजेक्ट की बात करें तो उसको आर ए पी बोलते हैं, इसका ड्यूरेशन तीन साल है। प्रोजेक्ट स्टाफ पी एस या project staff of IIT Bombay, इसका भी ड्यूरेशन तीन साल है। Institute staff I S for faculty staff of IIT Bombay, इसका भी तीन साल है, और स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट्स का दो से तीन साल हो सकता है। तो इतने कैटेगरीज के अंडर में IIT Bombay एडमिशन्स लेता है M.Tech या M.Tech प्लस Ph.D, खास M.Tech का, M.Tech प्लस Ph.D की बात नहीं कर रहा हूँ, या M.Tech के एडमिशन्स की बात है। अब अगर आप टीचिंग असिस्टेंटशिप के अंडर में अप्लाई करना चाहते हैं तो क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। यहाँ पे आपके पास GATE का स्कोर होना चाहिए, इसके अलावा एडिशनल टेस्ट या इंटरव्यू हो सकता है। दूसरी चीज़ यहाँ पे जो अगर हम बात करें तो टीए जो है, टीचिंग असिस्टेंटशिप की बात करते हैं तो यहाँ पे फाइनेंशियल असिस्टेंटशिप मिलेगी बारह हज़ार चार सौ रुपये की चौबीस महीने के लिए। यहाँ पे आपको आठ घंटे पर वीक टाइम देना पड़ेगा, किसी एकेडमिक यूनिट में आपको पढ़ाना पड़ेगा या लेबोरेटरी का काम करवाना पड़ेगा। तो ये टीचिंग असिस्टेंटशिप के अंडर में जो बच्चे जाएंगे उनके लिए है। इसके अलावा टीचिंग असिस्टेंटशिप थ्रू प्रोजेक्ट की बात करते हैं जिसको हम लोग टैप बोलते हैं। यहाँ पर भी वैलिड GATE स्कोर मैंडेटरी है। इसके अलावा आपको एडिशनल टेस्ट या इंटरव्यू को भी क्वालिफाई करना पड़ सकता है। यहाँ पे जो प्रोजेक्ट्स यहाँ पे IIT Bombay में चल रहे होंगे, स्पॉन्सर्ड आर एन डी प्रोजेक्ट्स, उसके उसके थ्रू यहाँ पे स्टूडेंट को फेलोशिप प्रोवाइड की जाएगी। यहाँ पर भी आठ घंटे पर वीक का टाइम स्टूडेंट को देना पड़ेगा और चौबीस महीने में यहाँ पे P H D, M.Tech का प्रोग्राम जो है आपको ख़त्म करना पड़ेगा। नेक्स्ट फेलोशिप अवार्ड की बात करें तो करते हैं तो कई स्टूडेंट्स जो हैं उनके पास फेलोशिप एक्सटर्नल एजेंसीज से फेलोशिप होती है, जैसे कि एरोनॉटिक रिसर्च डेवलपमेंट बोर्ड या department of science and technology, इस तरीके से uh, कई एजेंसीज जो हैं वो फेलोशिप प्रोवाइड करती हैं। तो अगर आप इसके ज़रिए आ रहे हैं तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो candidates may apply to be considered under F A category as per advertisement. Valid GATE score यहाँ पर भी मैंडेटरी है और एडिशनल टेस्ट या इंटरव्यू को पास करना मे बी आपको पास करना पड़े। नेक्स्ट रिसर्च असिस्टेंटशिप आर ए की बात करें तो यहाँ पर भी वैलिड GATE स्कोर मैंडेटरी है, लेकिन यहाँ पे छत्तीस महीने का समय लगेगा, आपको टाइम ज़्यादा लगेगा। यहाँ पे रिसर्च असिस्टेंटशिप थ्रू प्रोजेक्ट की बात करें तो आर ए पी, तो यहाँ पर आपको बीस घंटे पर वीक के हिसाब से काम करना पड़ेगा। मैंने आपको बताया था यहाँ पर भी टाइम आपको ज़्यादा लगेगा। इसके अलावा प्रोजेक्ट स्टाफ और इंस्टीट्यूट स्टाफ और स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट्स की भी डिटेल्स यहाँ पे दी हुई है, अगर आप चाहें तो उसको चेकआउट कर सकते हैं।
ठीक, तो अब बात करते हैं कि M Tech plus P H D dual degree programs की क्या-क्या खास बात है। तो अगर आप M Tech plus P H D dual degree programs में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो कई स्टूडेंट्स जो है वो सिर्फ M.Tech प्रोग्राम में भी लेते हैं, आगे चल करके उनको M Tech plus P H D program में भी जुड़ने का मौका दिया जाता है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आप शुरुआत में M.Tech में ज्वाइन किए और बाद में आपको लगता है कि आप Ph.D करना चाहते हैं तो आप कन्वर्ट कर सकते हैं Dual Degree में बाद में भी, जब आपका फर्स्ट स्टेज ऑफ इवैल्यूएशन हो जाएगा तो थीसिस का। ठीक है, तो ये कहानी हो गई। अब जल्दी से देख लेते हैं कि कौन-कौन से एरियाज़ में M.Tech प्रोग्राम यहाँ पे चल रहे हैं। इनके कोड्स आप ज़रूर याद रखिएगा, जैसे कि बायोमेडिकल इंजीनियरिंग है, department of bioscience and bio engineering, यहाँ पे स्पेशलाइजेशन जो है वो M.Tech बायोमेडिकल इंजीनियरिंग की डिग्री आपको मिलेगी, इसका कोड BM है। ठीक, इसके अलावा अगर आप देखें तो ये और भी डिपार्टमेंट्स के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है, बट यहाँ से आपको ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आएगा क्योंकि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं दिया हुआ। अब यहाँ से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। अब देखिए, जैसे कि मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि एरोस्पेस इंजीनियरिंग में या M.Tech एरोस्पेस इंजीनियरिंग आपको करने का मौका मिले तो आपके पास B E B tech degree होनी चाहिए और इक्विवेलेंट इन एनी, यानी कि सिविल इंजीनियरिंग या मैकेनिकल इंजीनियरिंग वगैरह में आपके पास डिग्री होनी चाहिए। और यहाँ पे दिया हुआ है GATE रिक्वायरमेंट, किस सब्जेक्ट में आपके GATE क्वालिफाई किया है वो, और आपके पास बैचलर्स डिग्री है कि नहीं, दोनों चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी, यानी कि ये वाला सेकंड वाला कॉलम और थर्ड वाला कॉलम भी आपको साथ में साथ देखना पड़ेगा। अब जल्दी से देखते हैं कि अगर हम लोग अपने रिस्पेक्ट में बात करें तो जैसे कि ये डिपार्टमेंट ऑफ बायोमेडिकल इंजीनियरिंग या department of bioscience and bio engineering का ये डिपार्टमेंट है। यहाँ पे अगर आपके पास बी ई बी टेक की डिग्री है किसी भी ब्रांच में, बहुत सारी ब्रांचेस दी हुई है, देखिए बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में है या बायोटेक में है, या अगर हम लोग लाइफ साइंस की बात करें तो एमएससी की, देखिए यहाँ पे एमएससी दिया हुआ है और यस, तो यहाँ पे MSc in five year integrated program या बीएसएमएस Biochemistry में अगर है, बायोटेक्नोलॉजी में अगर है, तो ये भी लोग अलाउड है। ठीक है, तो कहने का मतलब है कि काफ़ी वाइड एरिया दिया हुआ है और GATE भी क्वालिफाइड अगर आपका किसी भी डिसिप्लिन में है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है ना। अब तो ये तो एक मेजर डिपार्टमेंट हो गया जहाँ पे हमें जहाँ पे हमें अप्लाई करना ही करना है, मेजर डिपार्टमेंट है, मेन है हमारा। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो देखिए केमिकल इंजीनियरिंग में अप्लाई नहीं कर सकते, सिविल इंजीनियरिंग में अप्लाई नहीं कर सकते, यहाँ पे किसी में अप्लाई नहीं कर सकते। आप नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे, एजुकेशनल टेक्नोलॉजी ईटी करके है, interdisciplinary program in educational technology, यहाँ पे आपके पास B Tech, B E, B pharm, B R किसी भी इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में हो, और तो और अगर आपके पास किसी भी डिसिप्लिन में GATE क्वालिफाई किया हो तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे B S in any science या एम एस सी भी अगर आपने किया है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे आप इसको नोट कर सकते हैं अगर आप बायोटेक्नोलॉजी में या बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में सेलेक्ट नहीं होते और आपका ड्रीम इंस्टीट्यूट अगर IIT Bombay में है तो आप किसी और डिसिप्लिन में अगर आप, अगर आप चाहें तो आप अपना डोमेन चेंज कर सकते हैं।
फिर नीचे स्क्रॉल करते हुए आते हैं, अगेन आप देख सकते हैं कि यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का डिपार्टमेंट है और यहाँ पे बायोमेडिकल इंजीनियरिंग को अलाउ कर रखा है। बायोटेक्नोलॉजी को तो अलाउ नहीं किया हुआ है, लेकिन बायोमेडिकल इंजीनियरिंग को अलाउ कर रखा है। और जो GATE का जो डोमेन है या GATE का जो सब्जेक्ट है वो बायोमेडिकल इंजीनियरिंग दिया हुआ है। यहाँ पर अगेन आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में बायोमेडिकल इंजीनियरिंग वालों को अलाउ किया हुआ है, लेकिन देखिए यहाँ पे GATE में या GATE में बायोमेडिकल इंजीनियरिंग का कोई भी नाम नहीं दिया हुआ। तो इसको ज़रूर देख लीजिएगा कि सेकंड और थर्ड कॉलम में क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दी हुई है। अब यहाँ पे देखिए इन्वायरमेंटल साइंस, जैसे मैं बार बार बताया था आपको कि इन्वायरमेंटल साइंस एंड इंजीनियरिंग बहुत अच्छा डिपार्टमेंट है IIT Bombay का। यहाँ पे बी बी टेक बायोटेक्नोलॉजी के स्टूडेंट्स को अलाउ कर रखा है और यहाँ पे GATE का जो स्कोर अगर आपके पास बी टी में है या एक्सेल में है, दोनों में आप अप्लाई कर सकते हैं। एमएससी के स्टूडेंट्स को भी यहाँ पे अलाउ कर रखा है, देखिए बायोटेक्नोलॉजी के स्टूडेंट्स को यहाँ पे अलाउ कर रखा है, ठीक। लेकिन अगर यहाँ पे एक बात और देखिए कि एमएससी के स्टूडेंट्स के पास मैथमेटिक्स होनी चाहिए, एट हायर सेकेंडरी या इंटरमीडिएट लेवल की मैथमेटिक्स उन्होंने पढ़ी होनी चाहिए। अगेन देखिए इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग ऑपरेशंस Research, यहाँ पे बी टेक बी अगर आपके पास किसी भी डोमेन में इंजीनियरिंग किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर भी देखिए बायोटेक्नोलॉजी का कोर्स GATE का बायोटेक्नोलॉजी अलाउ कर रखा है, एमएससी को भी अलाउ कर रखा है, लेकिन एमएससी आपके पास अगर आपने किया हुआ है तो यहाँ पे क्योंकि एक्सेल मुझे नहीं नज़र आ रहा है, दैट मीन्स एक्सेल वाले स्टूडेंट्स को अलाउ नहीं किया है। बायोटेक्नोलॉजी अगर आपने दिया होगा तो ज़रूर अलाउड है। इसके अलावा देखिए बाकी किसी में यहाँ पे अलाउड नहीं मुझे नज़र आ रहा है, आप एक बार खुद से भी ज़रूर चेक कर लीजिएगा, हो सकता है मेरी नज़र से कुछ छूट गया हो। ठीक, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं सिस्टम्स एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग में यहाँ पे किसी भी इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में अगर आपने पढ़ाई की होगी तो आप भर सकते हैं, लेकिन आपके पास GATE डिसिप्लिन होना चाहिए। अब देखिए GATE आपने क्योंकि बायोटेक्नोलॉजी वगैरह में किया होगा तो आप यहाँ पे अलाउड नहीं है, इस चीज़ को ज़रूर देख लीजिएगा। सिर्फ ये मत देखिएगा कि किसी भी इंजीनियरिंग डिसिप्लिन को अलाउ कर रहा है, तो आपके पास GATE का स्कोर भी होना चाहिए उस फील्ड में। ठीक है, अब यहाँ पे जैसे कि देखिए technology and development, centre for technology alternatives for rural areas, यहाँ पे in any engineering discipline allow किया है, एमएससी को भी अलाउ किया है और GATE भी किसी डिसिप्लिन में हो जाएगा। Apart from that urban systems में देखिए किसी भी डिसिप्लिन को अलाउ किया हुआ है बैचलर्स में, लेकिन यहाँ पे GATE स्कोर का इशू है। तो ये बार बार मैं ये चीज़ दिखा रहा हूँ कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को ध्यान से देखिएगा, अदरवाइज़ गड़बड़ होने की संभावना है। M.Tech के बारे में तो हमने बात कर ली, MS बाय Research के बारे में ज़रा बात कर लेते हैं। MS बाय Research को देखिए तो हमारे मतलब का मुझे यहाँ पे एक चीज़ लग रही है कि MS by Research in data science and artificial intelligence, यहाँ पे बी ई बी टेक और equivalent in any engineering discipline, और यहाँ पे देखिए बायोटेक्नोलॉजी और लाइफ साइंस को अलाउ कर रखा है। ठीक, तो आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए MS by Research in health care informatics, यहाँ पर भी बी टेक बी ई किसी भी इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में हो तो अलाउ कर रखा है, एमएससी को भी अलाउ कर रखा है और GATE का स्कोर किसी भी डिसिप्लिन में हो उसको भी अलाउ कर रखा है। ठीक है, तो उम्मीद है कि ये समझ में आ गया होगा। अब यहाँ से देख सकते हैं कि अलग-अलग M.Tech प्रोग्राम्स के जो पढ़ाई होगी उसके बारे में दिया हुआ है, एरियाज ऑफ Research वगैरह के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है।
ठीक, तो अगर हम बायोलॉजिकल या बायो जो साइंस जिसको जो हमारा एरिया है इसको देखें तो यहाँ पे इस पेज पे पेज नंबर 29 पे दिया हुआ है। आप इसको पूरा डिटेल में स्टडी कर सकते हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं, क्या एरिया ऑफ Research है यहाँ पे, इस तरीके का। इस तरीके से आप एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं तो उसको भी देख सकते हैं, ये आपके ऊपर है। तो ये जो थी ये मेन चीज़ें थी। अगर मैं और स्क्रॉल करूँ तो यहाँ से यस, यहाँ से स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ वगैरह के बारे में लिखा हुआ है। स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ आपको भरना पड़ेगा। इसके अलावा स्पॉन्सरशिप अगर आपके पास है तो उसको यहाँ पे डिस्प्ले करना पड़ेगा। आपके पास अगर कोई सर्टिफिकेट है उसको डिस्प्ले करना पड़ेगा। तो ये सारी की सारी डिटेल्स हैं। ठीक है, तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। IIT Bombay की कंप्लीट डिटेल्स यहाँ पे मैंने आपके साथ शेयर की, कौन-कौन से एरियाज़ में अप्लाई कर सकते हैं, क्या डेडलाइंस हैं, किस तरीके से फॉर्म वगैरह फिल करना है, ये भी बता दिया आपको। तो उम्मीद है कि ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you so much, have a good day.